नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा शर्मा और आप देख रहे हैं The Fact India. कोरोना संक्रमण ने लोगों की जिंदगियों में बड़े बदलाव ला दिए हैं। इस संक्रमण से कई लोगों की जानें भी चली गई। सभी जल्द से जल्द अब इससे निजात पाना चाहते हैं। मास्क, दो गज की दूरी, त्योहारों में पाबंदियां किसी को पसंद नहीं आ रही। इसी के तहत डोर टू डोर वैक्सीन लगाए जाने के कैंपेन भी चल रहे हैं। लेकिन फिर भी गांवों में या शहरों में कई लोग ऐसे हैं जिन्हें वैक्सीनेशन पर ना तो भरोसा है और जो वैक्सीन बिल्कुल नहीं लगवाना चाहते और इससे बचने के लिए अजीबोगरीब चीजें करते हैं। ऐसा ही एक महिला ने किया है। महिला पेशे से सपेरन है, सांप पालने का काम करती है और अजमेर की नागेलाव गांव में रहती है। महिला का नाम कमला देवी है। तो हुआ यूं कि जब कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए महिला के घर Medical Team पहुंची तो महिला डर गई और फिर डराया Medical Team को। जी हां, दरअसल महिला ने एक टोकरा खोलकर Medical Team के सामने रख दिया, जिसे देख Medical Team की तो हवाइयां ही उड़ गई, क्योंकि टोकरे में फन निकालकर बैठा था कोबरा सांप। फिर भी थोड़ी हिम्मत जुटाकर Medical Team महिला को समझाने लगी। इस पर कमला देवी ने धमकी दे डाली। उन्होंने कहा कि किसी ने भी उसे वैक्सीन लगाई तो वे उसे सांप से डसवा देंगी। इसके बाद चिकित्सा विभाग ने गांव वालों की मदद ली। ग्रामीणों ने जैसे तैसे कमला देवी को समझाया। काफी मशक्कत लगी, पर बाद में वे समझ गई और टीका लगवाने के लिए राजी हो गई। इसके बाद तो Medical Team ने गांव में कुल 20 लोगों का टीकाकरण किया। दरअसल राजस्थान में ब्लॉक अंतर्गत टीकाकरण के 100% लक्ष्य हासिल करने के उद्देश्य से डोर टू डोर टीकाकरण कराया जा रहा है, ताकि कोविड संक्रमण से पूरी तरह निजात पाई जा सके। और खुशी की बात यह है कि पिछले कुछ समय से कोविड संक्रमण के पॉजिटिव केस प्रदेश में ना के बराबर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी प्रदेशवासियों से अपील कर रहे हैं कि जल्द से जल्द वैक्सीनेशन लगवा लें और सुरक्षित रहें। खैर, आपने भी वैक्सीनेशन की दोनों डोज नहीं लगवाई है तो जल्द से जल्द लगवाएं और देश को कोरोना मुक्त करने में अपना सहयोग दें। नमस्कार।